आगामी 23 तारीख से झारखंड विधानसभा में बजट सत्र होना है और आपने ये देखा होगा कि झारखंड विधानसभा में कभी भी कोई भी सत्र चलता है तो ऐसे बहुत सारे संगठन होते हैं जो विधानसभा के पास आंदोलन पर बैठे होते हैं। इस बार भी बजट सत्र के दौरान जो झारखंड पंचायत सचिवालय स्वयंसेवक संघ हैं वो भी इस बार फिर से धरना पर बैठेंगे। पिछले बार भी जब सत्र चल रहा था ये धरना पर थे और इस बार भी इनकी यही रणनीति है कि इस बार भी ये अपने मांगों को लेकर विधानसभा के पास जो जगह इन लोगों को दी जाती है धरना के लिए वहां पर ये पहुंचेंगे। अच्छा, दो सवाल, एक तो ये तेईस तारीख से शुरू हो रहा है सत्र, तो आप लोग कब से वहां पर फिर धरना के लिए बैठेंगे?
देखिए, तेईस तारीख को पहला दिन है, उस दिन तो हम लोग चूँकि सभी लोग वहाँ नहीं जाएंगे, पर हम लोग का उस दिन बैठक है तेईस को यहाँ पे, और उसके बाद चौबीस पच्चीस छुट्टी से छुट्टी है। सत्ताईस तारीख से हम लोग रेगुलर दो मार्च तक जो है विधानसभा का घेराव करेंगे। माने वहाँ पे कूटे मैदान में जहाँ पे स्थल हम लोगों को मिला है वहाँ से हम लोग प्रत्येक दिन विधानसभा की ओर जाएंगे और जहाँ पे प्रशासन के द्वारा हम लोगों को रोका जाएगा हम लोग वहाँ तक प्रयास करेंगे पूरा पहुंचने का और बैरिकेडिंग हटा के भी आगे जाने का प्रयास करेंगे, क्योंकि आप समझ सकते हैं कि दो सौ बत्तीस दिन से अपनी पांच सूत्री मांगों को लेके हम लोग लगातार जो है सरकार के समक्ष अपनी बातों को पहुंचा रहे हैं और हर बार जो है विभाग के द्वारा भी सिर्फ ये बोला जा रहा है कि संचिका बन गया है, सीएमओ कार्यालय चला गया है, आप जो है चौबे सर को बोलें जल्दी करने के लिए। हम लोग लगातार इधर प्रयास में हैं। तो जो ये प्रक्रियाएं हैं, ये प्रक्रियाएं हमको नहीं करनी है ना, ये प्रक्रिया तो विभाग और सरकार को करना है, तो हम लोगों के ऊपर थोपा जाता है। अगर सरकार को देनी है तो फिर इतना समय क्यों लग जा रहा है? दो सौ बत्तीस दिन तो काफ़ी दिन होता है किसी भी संघ का मांग को पूरा करने के लिए। तो हम लोग आंदोलन करने के लिए तैयार हैं।
अच्छा, अभी आप बोल रहे थे कि आप लोग प्रत्येक दिन बैरिकेड तक पहुंचेंगे, उसको हटाने की भी कोशिश करेंगे, इतना उग्र होने का ज़रूरत है क्या?
देखिए, हम लोग शांति प्रिय ढंग से अभी आप समझ सकते हैं कि हम लोग अभी तक जो है दो सौ बत्तीस दिन आखिर कैसे टिके। शांति प्रिय ढंग से ही हम लोग बैठे और जब जब हम लोग अपना मांग को पहुंचाने का प्रयास किए हैं तो एक रणनीति के तहत प्रशासनिक अधिकारियों के द्वारा हर बार जो है लाठीचार्ज किया गया और इस बार भी अगर लाठीचार्ज होगा तो भी हम लोग पीछे हटने वाले नहीं हैं।
अच्छा, ये आपके पोस्टर्स में हम देख रहे थे कि आपके संघ के लोग घायल भी हुए थे जब पिछली बार लाठीचार्ज हुआ था, उसके बाद भी आप लोग तैयार हैं कि जाना है और कोई और तरीका हो सकता है? इतने दो सौ बत्तीस दिन से आप लोग धरने पे बैठे हैं, तमाम लोगों से आप लोगों ने मिला मिले भी होंगे, तो क्या लग रहा है कि कोई दूसरा रास्ता नहीं निकल पा रहा है?
देखिए, अभी तो आप देखे होंगे कि सरकार में जितने मंत्री थे, चेहरा बदलने के बाद भी वही विभाग उनको मिला है। तो जब ग्रामीण विकास मंत्री भी आलमगीर आलम जी हैं, प्रधान मुख्यमंत्री के प्रधान सचिव भी जो है विनय कुमार चौबे जी ही हैं, सारा चीज़ वही है, सब चेहरा वही है, सिर्फ मुख्यमंत्री को बदल कर, माने हेमंत सोरेन को छोड़कर चंपई सोरेन जी है, बाकी सारा सिस्टम तो वही है, सारे लोग वही हैं। तो आखिर हो क्यों नहीं रहा है और करना क्यों नहीं चाह रहे लोग, उन लोग को बताना चाहिए। कम हमारा तो एक मांग था कि मुख्यमंत्री से मिलकर हमारा दस सदस्यीय प्रतिनिधिमंडल, तो मुख्यमंत्री ये बता देना कि हम लोग का हो सकता है कि नहीं हो सकता है, हम लोग का किया जा सकता है कि नहीं किया जा सकता, या हमारा कौन ऐसा मांग है जो नाजायज़ है।
अच्छा, एक बार फिर से आप बता दीजिए कि आपकी क्या मुख्य मांगे हैं और उसके बाद फिर हम लोग बात करेंगे कि कितनी संख्या में पंचायत सचिवालय स्वयं सेवक संघ विधानसभा का घेराव के लिए पहुंचे।
अभी हम लोगों का जो 8 जुलाई से जो हम लोग 8 जुलाई 2023 से जो हम लोग शुरू किए थे, हमारा पांच सूत्री मांग को लेकर हम लोग आंदोलन कर रहे हैं, जिसमें पहला मांग है माननीय मुख्यमंत्री से 10 सदस्यीय प्रतिनिधिमंडल की वार्ता और पंचायत सचिवालय स्वयं सेवक को प्रोत्साहन राशि हटा के मानदेय लागू किया जाए, पंचायत सचिवालय स्वयं सेवक का नाम को बदलकर पंचायत सहायक किया जाए और पंचायत सचिवालय स्वयं सेवक को पंचायती राज विभाग में समायोजन किया जाए और पंचायत सचिवालय स्वयं सेवक की सेवा अस्थायी की जाए। ये पांच मांगों को लेकर हम लोग 232 दिनों से आंदोलन कर रहे हैं।
ठीक है, आप लोग कह रहे हैं कि आप लोग को एक विभाग में समायोजन किया जाए, अभी आप लोग किस विभाग के लिए काम कर रहे हैं?
अभी हम लोग अभी देखिए अभी क्या है ना कि आंदोलन कर रहे हैं जिसके चलते कोई काम तो नहीं कर रहे हैं, पर हम लोग जो काम करते थे उसके विषय में हम आपको बता देना चाहेंगे कि हम लोग को सात आठ विभाग से जो है ना हम लोग से काम लिया जाता है। जैसे एस बी एम स्वच्छ भारत अभियान में शौचालय का काम, ग्रामीण विभाग के द्वारा जो है आवास का काम, पी डी एस के विभाग के द्वारा जो है राशन कार्ड का काम, सामाजिक सुरक्षा विभाग के द्वारा जो है पेंशन का काम। तो इस तरह से हम लोग को अलग अलग विभाग का काम लेता था। हम लोग को खुद पता नहीं था कि हम लोग किस विभाग के कर्मचारी हैं। इसी के लिए हम लोग चाहते हैं कि चयन प्रक्रिया जो अपनाई गई थी वो पंचायती राज विभाग के द्वारा की गई थी, तो पंचायती राज विभाग जो है हमको समायोजन करे।
अच्छा ठीक है, ये जो 27 तारीख से आप लोग आंदोलनरत होंगे, कितनी संख्या में वहाँ पे आप लोग पहुँचने का सोच रहे हैं?
देखिए अभी हम लोग का जो प्रेजेंट में जो हम लोग का संख्या है, जैसे हम लोग का चयन तो अठारह हज़ार हुआ था, पर अभी प्रेजेंट में जो कार्यरत स्वयंसेवक है वो लगभग साढ़े बारह हज़ार है। तो चूँकि लगातार दो मार्च तक करना है तो पहला दिन जो है आठ हज़ार के लगभग में आएंगे और दूसरे दिन बढ़ते जाएंगे। अंतिम समय, अंतिम दिन में जो है हमारे स्वयंसेवक के सदस्य के परिवारजन भी शामिल होंगे। इस बार संख्या जो है कम से कम परिवार के सदस्यों को मिला के भी अगर देखा जाए तो पंद्रह सोलह हज़ार होगा।
परिवार को लाना क्यों जरूरी पड़ा?
इसलिए कि अब परिवार भी हम लोगों का जो है समर्थन के लिए अब जो है हम लोग का साथ देना चाहते हैं, क्योंकि वो लोग भी देख लिए। अभी जैसे आपको हम बता दे रहे हैं, ये 232 दिन आंदोलन, आप समझ सकते हैं कि कितना कष्ट और कितना दुख और कितना तकलीफ में हम लोग इतना दिन टिकाए हैं। कई हमारे बहनें हैं जो अपना घर का अनाज को बेच के आर्थिक जुगाड़ करके यहाँ तक आती हैं। आने जाने में तो आप समझ सकते हैं कि भाड़ा लगता है, सब दूर दूर से आई, हर जिला से लोग आते हैं। तो आर्थिक स्थिति भी हम लोगों का बहुत दयनीय हो गया है। इसके लिए अब हम लोग का परिवार भी अब हम लोग का इस लड़ाई में शामिल होने जा रहा है।
The Followup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.